अस्सलाम वालेकुम, how are you all? Hopefully you all are doing good. तो आज मैं बात करूंगी Corona virus के हवाले से। जैसा कि आप सबको पता है कि कोरोना की सेकंड वेव जो कि March में आई है वो बहुत सारे लोगों के लिए जानलेवा साबित हुई है, स्पेशली India में। India daily coronavirus cases climb to new world record. वहाँ पे बहुत ज़्यादा मरीज़ हैं Corona virus के। The second wave which began in March has escalated rapidly with India recording more than a million new cases in just three days for the past two weeks. वहाँ पे बहुत ज़्यादा ख़तरनाक सिचुएशन चल रही है, medical facilities कम पड़ गई हैं और oxygen की कमी है, ICU beds की कमी है। इसकी वजह से ICU beds ना कम पड़ने की वजह से जो कि ज़्यादातर मरीज़ जो हैं सड़कों पर ही अपनी जान की बाजी हार बैठते हैं। तो बहुत ज़्यादा ये ख़तरनाक जो है सिचुएशन आजकल चल रही है। तो और बहुत ही ट्रेंडिंग हैशटैग चल रहा है, hashtag Pakistan stands with India, आपको पता ही होगा। और India में जो है अस्पताल में मरीज़ों के लिए जगह ना होने की वजह से वहाँ पे जो मुसलमान हैं उन्होंने मसाजिद में लोगों को जगह दी है कि वो कोरोना के मरीज़ों को वहाँ पे रख सकते हैं। और भारत में मुस्लिम नौजवान ने जेवरात और कार बेचकर कोरोना के मरीज़ों को मुफ्त oxygen फराहम करना शुरू कर दी है। Pakistan और India के पिछले जो भी ताल्लुकात थे उसको भूल के Pakistan ने मदद के लिए हाथ बढ़ाया है, तो ये देख के बहुत अच्छा लगा है। हमें इससे यही इंसानियत का ही सबक मिलता है कि रंग, मज़हब, नस्ल कुछ भी नहीं ये कोरोना देखता, ये सब के लिए है, तो हम सबको मिलकर ही इससे लड़ना चाहिए। We believe in policy of humanity first. और ये जो ट्रेंडिंग हैशटैग है Pakistan stands with India, India needs oxygen, आप लोग सामने देख सकते हैं। ट्रेंडिंग हैशटैग है Pakistani nation stands with India. Faisal Edhi ने जो India के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हैं उन्हें और Minster for foreign affair उनको लेटर लिखा है कि दोनों हुकूमत की तरफ से उन्हें जो है इजाज़त मिले तो वो India जाके वहाँ पे उनकी मदद करें और अपनी जो पचास एम्बुलेंस की उन्होंने पेशकश की है वो भी भिजवाएंगे, अपना अमला भिजवाएंगे और जितनी मदद कर, कर सकेंगे वो करेंगे। अगर मज़ीद उन्हें एम्बुलेंस की ज़रूरत पड़ी तो वो भी देंगे, oxygen की फराहमी भी करेंगे जितना हो सका। Pakistan has officially offered relief and support to India, including ventilators, digital x ray machines and other related items. तो ये जो Pakistan ने बड़ा दिल किया है और मदद की पेशकश की है, ये सब देख के बहुत अच्छा लगा है। बेशक we believe in policy of humanity first. और फैसल ईदी ने ये भी बोला है कि अगर उन्हें दोनों हुकूमत की तरफ से इजाज़त मिलती है India जाके उनकी मदद करने की, तो वो उन्हें जो है बाय एयर जाने में ज़्यादा टाइम लग, लग जाएगा, क्योंकि उनका जो अमला है उनके जो पासपोर्ट वगैरह बनने में टाइम लग जाएगा, तो इस तरह देर हो जाएगी मदद में। तो उन्हें जो है बाय रोड जाने की इजाज़त दें, जो है वाघा बॉर्डर या किसी भी जो भी जाने का रास्ता है वहाँ से जाने की इजाज़त दें। तो तो ये कुछ ट्वीट्स मैंने आपसे शेयर किए हैं इंक्लूडिंग इमरान खान और और भी बहुत सारी सेलिब्रिटीज़ के जो हैं ट्वीट्स जो कि उन्होंने India के लिए किए हैं, वो मैंने आपसे शेयर किए हैं। और ये Minster for foreign affairs Shah mahmood Qureshi, उन्होंने भी ट्वीट किया था, तो ये भी मैंने आपसे शेयर किया है। और और भी बहुत सारी एक्ट्रेस और सिंगर्स ने भी जो है India के लिए जो है दुआएं लिख के भेजी हैं, उनके लिए ट्वीट्स किए हैं, आप लोग आगे जाके ये देख सकते हैं। और ये जो क्रिकेटर हैं शोएब अख्तर, उन्होंने भी दुआएं लिख के भेजी हैं और उन्होंने ये ट्वीट किया है, आप लोग देख सकते हैं। और उनके अलावा शोएब अख्तर और इनके अलावा जो है एक्टर फ़रहान सईद, उन्होंने ये ट्वीट किया है, आप लोग ये देखें स्क्रीन पे आपको सामने नज़र आ रहा होगा। तो ये सारे ट्वीट्स देख के बहुत अच्छा लगा कि सारे पिछले जो India और Pakistan के जो ताल्लुकात हैं वो भूल कर जो पाकिस्तानी हैं उन्होंने इंसानियत के नाते जो है वो India के लिए दुआएं लिख के भेज रहे हैं, मदद की पेशकश कर रहे हैं, तो ये बहुत अच्छी बात है। और ये आप लोग देख सकते हैं मोमिना पुस्तैसन ने भी जो जो कि सिंगर हैं उन्होंने भी ट्वीट किया है और India के लिए दुआएं लिख के भेजी हैं। उनके अलावा जो कि एक्ट्रेस हैं अरमीना राना खान, उन्होंने भी ट्वीट किया है hashtag Pakistan stands with India, India needs oxygen. और इसके बाद जो India ने भी रिएक्शन किया है, उनकी जो एक्ट्रेस हैं स्वेरा भास्कर, उन्होंने भी ट्वीट किया है थैंक यू फॉर योर बड़ा दिल पड़ोसी। तो ये बहुत ही अच्छी बात है कि इसी वजह से जो है दोनों ममालिक के ताल्लुकात बेहतर हो रहे हैं। तो मेरी आप सबसे यही रिक्वेस्ट है कि जो Pakistan में हैं और या जो भी देखने वाले हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ एस ओ पीज़ पर अमल करें। और इमरान खान ने यह भी बोला है कि अगर हम एस ओ पीज़ पर अमल नहीं करेंगे तो खुदा न खास्ता हमारे मुल्क में भी India वाली ही सिचुएशन हो सकती है। तो इसलिए मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मास्क पहनें, अपने घरों में बैठ जाएं और जो गेट टुगेदर्स हैं इनको अवॉइड करें। आज की यही वीडियो थी, अगर अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर कर दें और जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और प्लीज़ Corona virus को सीरियस लें, स्टे होम स्टे सेफ। आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।